नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से adda247 में। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़। कैसे क्या रहेगा डिटेल में सेशन का डिस्कशन किया जाएगा। बट गाइस फटाफट से यार वीडियो को लिंक को मैक्सिमम शेयर करना स्टार्ट करिए, ठीक है। गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राधे मेरे भाई। आप लोगों के प्यार की बदौलत इस महीने में हम लोग दसवीं बार है ट्रेंडिंग में आए थे। कल भी ट्रेंडिंग में था, कल 45 पे आया था ट्रेंडिंग में, थोड़ी देर के लिए रहा था बट फिर भी ट्रेंडिंग में रहे थे। तो यूं कह सकते हैं आप लोगों के प्यार मोहब्बत की वजह से दोस्त कुल मिलाकर अगर हम पंद्रह दिन में बात करें, आज फिफ्टींथ डे है तो जिसमें दो संडे निकाल दिए, दो दिन नहीं रहा था भाई, दस दिन ट्रेंडिंग में रहा था, तो बड़ा बढ़िया लग रहा है। देखते हैं आज आता है कि नहीं आता, ठीक है। Good morning, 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 good morning मेरे भाई। <clears throat> चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सेशन स्टार्ट करते हैं। ओके, गुड मॉर्निंग मेरे भाई, गुड मॉर्निंग सभी को भाई। आगे बढ़े आप लोग। <clears throat> चलो आप देखते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट आज का मोटिवेशनल कोट यार, इस व्यक्ति से भाई हर कोई परिचित है, इनको बेहतर तरीके से जानता है, one of the motivational speaker. इनके कुछ शब्द हैं, the moment started, the moment you start valuing yourself, the world will start valuing you. दूसरी वाली को, दूसरी वाली लाइन को भी थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, ठीक है। वर्ल्ड की तो भाई बा-, बात बाद में करेंगे। पहले सबसे बड़ी चीज है, दो चीजें होती हैं, या तो इंसान खुद को कहता है मुझसे नहीं होगा, या कहता है कि यार मैं कर लूंगा। जब आप अपने को वर्थ देना स्टार्ट कर देते, आप किसी से नहीं जानना चाहते। यार देखो, एक अक्सर होता है, यार मैं कैसा लग रहा हूं, अरे यार मैं जो कर रहा हूं वो सही है कि नहीं, अरे यार मैं एक काम करता हूं, मैं इस, इस, इस एग्जाम की प्रिपरेशन करता हूं, ये मैं क्रैक कर लूंगा। अब मैं पूछ किससे रहे हो यार, पूछ किससे रहे हो आप? अपने आसपास के लोगों से, खुद आईने में खड़े, आईने के सामने खड़े हो, खुद से पूछिए यार क्या मैं क्रैक कर लूंगा, आंसर खुद ब खुद मिल जाएगा। और यार अपने को वर्थ देना स्टार्ट करिए, किसके भरोसे बैठे हो? अपने आसपास के लोगों के भरोसे। पूछते किस, कैसे कैसे यार मैं एग्जाम क्रैक कर लूंगा कि नहीं कर लूंगा, मैं मतलब खुद पे शक कर रहे हो यार, किसी और से पूछ के। अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करिए, अपने को वैल्यू देना स्टार्ट करिए। जब खुद को वैल्यू देंगे ना, अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, तब हर चीज, हर चीज बहुत छोटी, बहुत बौनी नजर आएगी। जब चीजों को आप वर्थ नहीं देंगे, सबसे पहले खुद को वर्थ नहीं देंगे ना, खुद को अपनी इंपॉर्टेंस नहीं पता होगी, तो आप कभी भी कुछ भी बड़ा नहीं कर सकते। जिंदगी में हमेशा अगर बड़ा बनना है, ऊंचा बनना, अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है ना उसे हाइक रखो, उसे बिल्ड करते रहो मेरे भाई, और डेफिनेटली देखना बड़ी से बड़ी चीज ना बौनी नजर आने लगेगी, ठीक है। तो उसके बाद तो दुनिया पर सलाम ठोकती है यार, उगते हुए सूरज को दुनिया सलाम ठोकती है, लेकिन पहले इस सूरज को खुद को तो जानने की जरूरत है कि वो कितना तप सकता है और कितना मेरे भाई रोशनी कर सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा भाई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी कल देश को संबोधित किए और उन्होंने क्या कहा कि जो ये लॉकडाउन है आप लोगों की सुरक्षा के लिए और बढ़ाया जाता है, तो थर्ड ऑफ मे तक लॉकडाउन बढ़ाया गया है। आज बारह बजे हम लोग military exercise, all military exercise discuss करेंगे और अश्योरिटी देता हूं, गारंटी देता हूं, जैसे ही सेशन कंप्लीट होगा आप खुद कहोगे वाह मजा आ गया। और दोस्त सारी एक्सरसाइज याद करा दूंगा, किन किन देशों के साथ भारत की कौन सी नेवी की, कौन सी एयरफोर्स की, कौन सी मिलिट्री की एक्सरसाइज होती है, कौन सी आर्मी की एक्सरसाइज होती है, सारी चीजें देखेंगे। इवन वेन्यू क्या रहा और भी एक्सरसाइज फ्यूचर में कहां हो सकती है, सारी चीजों का डिस्कशन करेंगे। बट गाइस प्लीज यार आज बारह बजे के सेशन में आप जुड़िएगा जरूर, ठीक है।
इसके अलावा आप लोगों के लिए मैं एक वॉरियर बैच लेकर आया हूं, 27 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। इसमें हम लोग बहुत डिटेल में बैंकिंग डिस्कस कर रहे हैं, बेसिक से। ऐसे बच्चे जो साइंस साइड और आर्ट साइड के हैं, मैं स्पेशली रिकमेंड करूंगा, और खासकर कॉमर्स वाले, वाणिज्य वाले सुन लो, आओगे ना तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और ये बेसिक से स्टार्ट किया जा रहा है, बैंक क्या होता है से लेकर आपका फॉरेन ट्रेड क्या होता है, कैपिटल मार्केट क्या होता है, बैंकिंग टर्मिनोलॉजी, गवर्नमेंट स्कीम, इसके अलावा भी NPA, prompt corrective action, Basel norms इस बैच में। इसके प्राइस जो रखेगा it is seven double nine, but code use करेंगे वाई वन सिक्स एट तो आपको यहां पर थर्टी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा। अगर एप्लीकेशन पर जाकर परचेज करेंगे तो फाइव परसेंट का एडिशनल मिलेगा, कुल मिलाकर पैंतीस परसेंट का डिस्काउंट, बट कोड यूज करेगा वाई वन सिक्स एट। ये बैच सत्ताईस अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, दो घंटे चला करेगा, ठीक है। वीक में तीन क्लासेस रहा करेंगी, दो से चार तक। इसके अलावा रीजनिंग के लिए जीत है, दक्ष मैथ्स के लिए, उड़ान इंग्लिश के लिए, वॉरियर जीए के लिए इंडिविजुअल बैच परचेज कर सकते हैं, बट याद रखना Y one six eight code use करना। सेल मैंने आपको बताई थी थर्टी परसेंट फ्लैट चल रहा है, फाइव परसेंट तब मिलेगा जब आप एप्लीकेशन से परचेज करेंगे, बट बशर्ते कोड यूज किया जाए वाई वन सिक्स एट। पहला सवाल ध्यान रखना है, भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल और वरिष्ठ अधिवक्ता का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया? What is the name of the former attorney general of India and senior advocate who has passed away recently? गौर फरमाएंगे दोस्त ऑप्शन की तरफ जरा। Attorney general of India K K Venugopal Rao, attorney general of India. Tushar Mehta, solicitor general of India. Sunil Arora, chief election commissioner of India. S A Bobde, chief justice of India. हर एक बड़ा शख्सियत का नाम है इस ऑप्शन में। मेरा आंसर बनता है अशोक देसाई। अशोक देसाई जो कि पहले अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया भी थे, सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया भी थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया। सिंपल शब्दों में याद रखना है, K K Venugopal attorney general of India, solicitor general of India Tushar Mehta and Sunil Arora chief election commissioner हैं, एंड चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का नाम है एस ए बोबडे। और S A Bobde is a forty seventh chief justice of India. S A Bobde is a forty seventh chief justice of India. इनसे पहले वाले का नाम क्या है? Forty sixth chief justice of India का नाम क्या है? इन्होंने अभी राज्यसभा मेंबर के रूप में शपथ भी ली है। भाई राष्ट्रपति जी ने इनको नॉमिनेट किया था, अब इनको नॉमिनेट किया तो या, या यूं कहें सिंपल शब्दों में कौन से चीफ जस्टिस अभी राज्यसभा के मेंबर चुने गए? भैया मेरे आंसर करिए फटाफट से, कौन से यहां पर राज्यसभा के मेंबर चुने गए हैं? ओके वेल डन गाइस, बहुत बढ़िया। रंजन गोगोई, क्या बात है। रंजन गोगोई, तरुण गोगोई, रंजन गोगोई ना, ओके रंजन गोगोई, वेल डन। इन्होंने क्या किया था, एक असमी भाषा में एक बुक को लॉन्च किया था, court of India. Court of India, court of India को इनके द्वारा ही लॉन्च किया गया था, इसको याद रखना। कोर्ट ऑफ इंडिया को इनके ही द्वारा लॉन्च किया गया था। इतना क्लियर होना चाहिए मेरे भाई, इतना क्लियर होना चाहिए, ठीक है। ओके एक मिनट यार, Next question, What is the name of the veteran Congress leader and former union minister who has passed away recently? दिग्गज कांग्रेसी नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री का नाम क्या जिनका हाल ही में निधन हो गया? ऑप्शन जरा देखिएगा, ऑप्शन में देखना जादव पाइंग, जादव पाइंग को भी one zero eighth Commonwealth, one zero eighth Commonwealth point of light award, भाई पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड का विजेता घोषित किया गया। One zero eighth Commonwealth point of light award के विजेता कौन है यहां पर? आंसर बनता है जादव पाइंग। एमबी राजशेखर, एम एस राजेश, नहीं ये अपना आंसर बनेगा एमबी राजशेखरन, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है, वेटरन कांग्रेस लीडर थे और ये पूर्व यूनियन मिनिस्टर थे। ये मनमोहन सिंह जी के कार्यकाल के दौरान प्लानिंग मिनिस्टर ये रहे थे। इसके अलावा देखना वी प्रवीण राव को M M S, M S Swaminathan award, M S Swaminathan award, M S Swaminathan award V Praveen Rao. Ruchika Tomar का मैंने अभी आप लोगों को ही बताया था कुछ दिन पहले ही, रुचिका तोमर, हाँ, इनको हेमिंग्वे अवार्ड दिया गया है, PEN and Hemingway award, PEN and Hemingway award दिया गया है। राजेश चपलौत को युगांडा का हाईएस्ट सिविलियन, ये भाई इंडस्ट्रियलिस्ट है, युगांडा का हाईएस्ट ऑनर दिया गया है। तो भाई युगांडा का हाईएस्ट ऑनर जिनको दिया गया इनका नाम है राजेश चपलौत। रुचिका तोमर को Hemingway award, M S Swaminathan award, V Praveen Rao को, एम बी राजशेखरन इनका निधन हो गया, कांग्रेस लीडर थे, और जादव पायेंग को one zero eight Commonwealth point of light award से सम्मानित किया गया है। I hope so guys clear होगा यहां तक सारी चीजें। नेक्स्ट यार, कर्नाटक बैंक के एमडी और सीईओ का नाम क्या है? Who is the MD and CEO? Who is the MD and CEO of Karnataka Bank? भाई कर्नाटक बैंक के एमडी एंड सीईओ का नाम बनता है option number two, M S Mahabaleshwara, M S Mahabaleshwara. Option देखिएगा, नीति कुमार को सर्व एक्सीलेंस अवार्ड, सर्व एक्सीलेंस अवार्ड, ठीक है, सर्व एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया था अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस वाले दिन। इनको आरफा शेरवानी और रोहिणी मोहन को, इनको चमेली देवी जैन अवार्ड से, चमेली देवी जैन अवार्ड से आरफा शेरवानी और रोहिणी मोहन को सम्मानित किया गया। जोया अख्तर को I I F T C, I I F T C tourism impact award, tourism impact award से सम्मानित किया गया है, टूरिज्म इंपैक्ट अवार्ड। मेरा पर्पस सिर्फ इतना है कि कैसे मैं आपको एक क्वेश्चन से चार से पांच क्वेश्चन याद करा पाऊं, तो इसलिए इस तरीके के ऑप्शन रखे हैं कि जोया अख्तर को I I F T C tourism impact award दिया गया, आरफा शेरवानी रोहित रो, रोहिणी मोहन को चमेली देवी जैन अवार्ड से सम्मानित किया गया और नीति कुमार को सर्व एक्सीलेंस अवार्ड से एम एस महाबलेश्वर कर्नाटक बैंक के एमडी एंड सीईओ है। I hope so guys clear होगा यहां तक, ठीक है। नेक्स्ट देखना, किस राज्य में भोगापुरम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा स्थित है? Bhogapuram international airport is located in which state? तो दोस्त आंसर बनता है it is located in Andhra Pradesh. Andhra Pradesh ने अभी हाल ही में एक एप्लीकेशन लॉन्च करी थी, इसका नाम है निगाह, ठीक है। निगाह एक एप्लीकेशन है जो कि आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई थी। तेलंगाना तेलंगाना रिलेटेड सिर्फ मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट बनता है वो ये, जहां पर वैसे तो बहुत सारी चीजें हैं, दो हज़ार बीस को ये ईयर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बना रहा है, ईयर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बना रहा है तेलंगाना, तेलंगाना। केरल की स्कीम विजयमृतम और सहचरी। कर्नाटक की योजना है जनसेवक, जनसेवक, जनसेवक। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेके लॉ बनाने वाला, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेकर लॉ बनाने वाला जो फर्स्ट स्टेट है, ये एग्जाम का क्वेश्चन बना था, फर्स्ट स्टेट है, इसका नाम है तमिलनाडु। सुन लीजिएगा, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेकर लॉ बनाने वाला फर्स्ट स्टेट तमिलनाडु। जनसेविका योजना कर्नाटका, विजयमृतम सहचरी केरल में, निगाह एप्लीकेशन आंध्र प्रदेश में, ये याद रखना है आपको। और तेलंगाना 2020 को ईयर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रूप में मना रहा है। I hope so guys clear होगा यहां तक सारी चीजें। <coughs> नेक्स्ट यार, लाइक करते चलना यार। Who has been named by IMF chief Kristalina Georgieva in her external advisory group? किसे आईएमएफ प्रमुख क्रिस्टलिना जॉर्जीवा ने अपने बाहरी सलाहकार समूह में नामित किया है? Shaktikanta Das, he is a governor of Reserve Bank of India. He is a governor of Reserve Bank of India. इनको बैंकर ऑफ द ईयर भी चुना गया था। बैंकर ऑफ द ईयर कौन बने थे? शक्तिकांत दास बने थे। विभू प्रसाद कानूनगो, एक साल का, वन ईयर का इनको एक्सटेंशन दिया गया है as a deputy governor of Reserve Bank of India. ये आरबीआई के वर्तमान में डिप्टी गवर्नर है, उप गवर्नर है। महेश कुमार जैन ये भी उप गवर्नर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, deputy governor of Reserve Bank of India. और इनके अलावा माइकल डी पत्रा, माइकल डी पत्रा ये भी डिप्टी गवर्नर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, माइकल डी पत्रा, ठीक है। और इनका नाम है भाई रघुराम राजन। रघुराम राजन को अभी हाल ही में आईएमएफ की जो चीफ है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, इन्होंने अपने एक्सटर्नल एडवाइजरी ग्रुप में शामिल किया है। किसमें? एक्सटर्नल एडवाइजरी ग्रुप में शामिल किया है, ठीक है। Central bank of the years जो यहां पर बने हैं, इनका नाम है शक्तिकांत दास। रघुराम राजन को इसमें शामिल किया गया है। क्लियर होना चाहिए, सिंपल सिंपल वे में समझ रहे हैं, सिंपल शब्दों में समझ रहे हैं। अब जरा जरा गौर फरमाना दोस्त, एक चीज और कि क्रिस्टलिना जॉर्जीवा ये किस देश से हैं? सर ये बुल्गारिया से है। किस देश से है ये? बुल्गारिया से, बुल्गारिया से। बुल्गारिया की कैपिटल क्या है? सोफिया है। करेंसी यहां पर लेव चलती है, मुद्रा यहां पर लेव चलती है। नेक्स्ट यार, भारत सरकार ने खुदरा दुकान सुरक्षा स्टोर की एक श्रृंखला स्थापित करने की योजना बनाई है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्लान किया है किस चीज के लिए यहां पर कि रिटेल शॉप्स की एक चैन बनाएंगे जिसका नाम होगा सुरक्षा स्टोर। सवाल यह है कितनी कुल मिलाकर बनी जाएंगी, तो यहां पर आंसर मतलब 20 लाख, 20 लाख, 20 लाख रिटेल शॉप्स की एक चैन बनाने के लिए सरकार ने यहां पर प्लान किया है, जिनको आप लोग सुरक्षा स्टोर के नाम से जानेंगे, सुरक्षा स्टोर के नाम से जानेंगे। क्लियर होना चाहिए। लाइक ठोकते चलना यार, दबाकर फटाफट फटाफट लाइक ठोकते चलना, ठीक है। नेक्स्ट, कौन सा रेलवे स्टेशन सैनिटाइजिंग टनल पाने वाला पहला स्टेशन बन गया है? Which railway station become first station, first railway station to get sanitizing tunnel? यार इसका आंसर करिए, पहला रेलवे स्टेशन जिसने कि सैनिटाइजिंग टनल पाई है उसका नाम क्या है? उसका नाम क्या है मेरे भाई?
<coughs> ओके, बहुत बढ़िया। सो गाइस आंसर बनता आंध्र प्रदेश। सो भाई यहां पर आंसर बनेगा आंध्र प्रदेश का कौन सा? आंध्र प्रदेश नहीं भाई, अहमदाबाद। क्या बात है, अहमदाबाद। अहमदाबाद जो रेलवे स्टेशन है फर्स्ट रेलवे स्टेशन बन गया है जिसको कि भाई सैनिटाइजिंग टनल बनी है। अच्छा जरा देखना, सीएसएमटी, प्लीज यार जरा गौर फरमा लेना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus, Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus, food safety standard authority of India ने अभी हाल ही में, food safety standard authority of India ने अभी हाल ही में eat right station, eat right station का सर्टिफिकेशन दिया है दो रेलवे स्टेशन को। एक रेलवे स्टेशन है सीएसएमटी और दूसरा रेलवे स्टेशन है मुंबई सेंट्रल। एक रेलवे स्टेशन मुंबई सेंट्रल है, दूसरा है सीएसएमटी। सीएसएमटी को दिया गया ये 5 स्टार रेटिंग में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिया दोनों को गया तो भाई किस रेटिंग में? और मुंबई सेंट्रल को 4 स्टार रेटिंग में, 4 स्टार रेटिंग में। ठीक है, तो सुन लीजिए, food safety standard authority of India को, food safety standard authority of India ने ईट राइट स्टेशन का सर्टिफिकेशन दिया है सीएसएमटी छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस को और मुंबई सेंट्रल को। छत्रपति शिवाजी, शिवाजी महाराज टर्मिनस को 5 स्टार रेटिंग में दिया गया है और मुंबई सेंट्रल को 4 स्टार में। मुंबई सेंट्रल का नाम बदलकर, मुंबई सेंट्रल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? Nana Shankar Seth Mumbai central railway station, Nana Shankar Seth Mumbai central railway station. Charbagh ये लखनऊ में है, लखनऊ में। और यहां पर दो हेल्थ एटीएम इंस्टॉल किए गए हैं, दो हेल्थ एटीएम इंस्टॉल किए गए कहां पर? चारबाग में। नासिक क्यों न्यूज में रहा था, कोई मुझे बता सकता है मेरे भाई? नासिक रेलवे स्टेशन क्यों न्यूज में रहा था? बहुत इंपॉर्टेंट है यार ये वाला। नासिक रेलवे स्टेशन क्यों न्यूज में रहा था? ओके, मुंबई सेंट्रल का है नाना शंकर सेठ हो गया, डन है। नाना शंकर सेठ मुंबई सेंट्रल का नाम हो गया है। 4 स्टार रेटिंग में मुंबई सेंट्रल को ईट राइट सर्टिफिकेशन मिला है और 5 स्टार में सीएसएमटी को मिला है। डन यार, done done done. Okay, Nana Shankar Seth done. Nashik railway station क्यों न्यूज में रहा था? फरवरी मंथ क्वेश्चन बैंक इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा कमेंट बॉक्स में, इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लगवा दूंगा मैं, परेशान मत होइए, ठीक है। Oxygen parlour, okay, oxygen parlour, well done यार, फर्स्ट ऑक्सीजन पार्लर। तो भाई ऑक्सीजन पार्लर कहां पर बना है? तो ये आपका इंस्टॉल किया है यहां पर नासिक रेलवे स्टेशन। प्रसार भारती ने एक नया चैनल डीडी रेट्रो लॉन्च किया। प्रसार भारती का मुख्यालय कहां है? Prasar Bharati has launched new channel DD Retro. Where is the headquarter of Prasar Bharati? Answer बनता प्रसार भारती का हेडक्वार्टर आपका नई दिल्ली में है, नई दिल्ली में। अभी न्यू दिल्ली गवर्नमेंट ने, न्यू दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या किया था, एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था फाइव टी, क्या नाम है इसका? फाइव टी। और एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया ऑपरेशन शील्ड, ऑपरेशन शील्ड। तो ऑपरेशन शील्ड और फाइव टी ये दोनों ही इनिशिएटिव लिए गए हैं न्यू दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। और New Delhi is headquarter of the Prasar Bharati और इन्होंने एक नया चैनल लॉन्च किया, इसका नाम है डीडी रेट्रो। डीडी रेट्रो इनके द्वारा एक नया चैनल लॉन्च किया गया है। I hope so guys clear होगा। अब जरा नेक्स्ट देखना, किसे टाटा पावर के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the brand ambassador of Tata Power? Rohit Sharma La Liga, अब तो रट गया होगा, ला लीगा जो स्पेनिश फुटबॉल लीग है उसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। अमिताभ बच्चन को आईडीएफसी, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया। शेफाली वर्मा को पेप्सिको का यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर चुना गया। पीवी सिंधु को अभी आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने भी अपना साइबर सेल के लिए, साइबर सिक्योरिटी के लिए आई थिंक ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। और इसके अलावा वीजा ने भी अपना ब्रांड एम्बेसडर बना रखा है इनको। इसके अलावा एक और है भारत की लक्ष्मी, भारत की लक्ष्मी, भारत की लक्ष्मी, इसके लिए, इस पहल के लिए भी यहाँ पर इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। इनके साथ एक और पर्सन है, इनका नाम है दीपिका पादुकोण, ये भी ब्रांड एम्बेसडर। बट मेरा आंसर बनता है शार्दुल ठाकुर। शार्दुल ठाकुर को अभी हाल में टाटा पावर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट देखना, किसको वॉशिंगटन एप्पल कमीशन के लिए भारत में ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the brand ambassador in India for Washington Apple Commission? अब ऑप्शन से आप इसे एलिमिनेट कर सकते हो। सुनील शेट्टी, सुनील छेत्री। सुनील शेट्टी ये नाडा के ब्रांड एम्बेसडर बने, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के। और सुनील छेत्री को फीफा ने अभी, फीफा ने अभी हाल ही में कोविड के बारे में लोगों को अवेयर करने के लिए जितने भी स्पोर्ट्स पर्सन में अपॉइंट किया था उसमें सुनील छेत्री का नाम भी एक यहां पर बनता है। मेरा आंसर यहां पर बनेगा दिशा पटानी और संजीव कपूर। दिशा पटानी और संजीव कपूर मतलब बोथ वन एंड टू। दिशा पटानी एंड संजीव कपूर, इन दोनों को वॉशिंगटन एप्पल कमीशन के लिए भारत में ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। क्लियर है दोस्त, ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। आई होप सो यहां तक सारी चीजें डन होंगी आपके। नेक्स्ट यार, किस राज्य सरकार ने औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा कर दिया है? Which state government has renamed, renamed Aurangabad airport as Chhatrapati Sambhaji Maharaj airport? Simple शब्दों में महाराष्ट्र आंसर बनेगा। कौन सा स्टेट है दोस्त? महाराष्ट्र। शिव भोजन योजना, शिव भोजन योजना ये महाराष्ट्र की है। उड़ीसा की कौन सी है? मो जीवन, ठीक है, मो प्रतिभा, मो सरकार, मो परिवार, कालिया, पीठा, सुनेत्र, अमाघरे एलईडी, जग मिशन, मधु एप्लीकेशन उड़ीसा। असम की अपोनर, अपोघर स्कीम, अरुंधति स्कीम, अभिनंदन, अभिनंदन स्कीम, ठीक है। गोवा में नेशनल गेम्स रहेंगे 2020 में। और रूबी गुला, ये बुलबुल है रूबी गुला, ये ऑफिशियल मैस्कोट है, ठीक है, ऑफिशियल मैस्कोट है, ये शुभंकर इसका। सिक्किम के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? इसके सीएम का नाम है प्रेम सिंह तमंग, प्रेम सिंह तमंग, प्रेम सिंह तमंग, इतना याद रखना दोस्त, प्रेम सिंह तमंग इनका नाम है, ठीक है। नेक्स्ट यार, किस शहर में नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी 2020 पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? In which city international conference on nano science and technology. Nano science and technology के ऊपर अभी एक कॉन्फ्रेंस रही थी अंतर्राष्ट्रीय, वो कहां पर रही थी? अब जरा ऑप्शन देखना है, यहां पर ऑप्शन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखना पुणे में क्या है, वन जीरो एट्थ इंडियन साइंस कांग्रेस रही थी, मतलब होगी इंडियन साइंस कांग्रेस कहां पर होगी? वन जीरो एट्थ, ये आपका पुणे में होगी। जयपुर को अभी हाल ही में यूनेस्को ने हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया है 2019 में। इससे पहले ये 2019 में किया गया था, एक, एक 2017 में भी किया गया था। बता सकते हो 2017 में किसको शामिल किया गया? लेह में। योग डे, जो योग, योग दिवस का सेलिब्रेशन रहेगा वो कहां पर रहेगा? लेह में रहेगा। जो योग डे है ये आपका, आपका ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी फर्स्ट जून को ये ऑब्जर्व किया जाता है भाई ग्लोबली, और हर वर्ष कहीं ना कहीं कोई ना कोई इवेंट होता है। तो इस बार जो इवेंट होगा, मेन इवेंट होगा, वो कहां पर होगा? लद्दाख के लेह में। पुणे में वन जीरो एट साइंस कांग्रेस रहा। कोलकाता मेरा आंसर बनता है, ये नैनो वाला इवेंट रहा था कोलकाता में। जयपुर को 2019 में शामिल किया गया। 2017 में किसको शामिल किया गया? तो बहुत बढ़िया, अहमदाबाद को यूनेस्को ने, अहमदाबाद को यूनेस्को ने 2019 में, 2017 में, 2017 में अपनी हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया था। आपको पता है यूनेस्को की इसी लिस्ट में थाईलैंड की मसाज को भी शामिल किया गया है। थाईलैंड की जो मसाज है ना उसको भी, इसका नाम है Nuad Thai massage, Nuad Thai massage, ठीक है, Nuad Thai massage of Thailand included in UNESCO's heritage list. ये इंपॉर्टेंट मानेगा, एक एक चीज को याद रखते हुए चलना है। कोलकाता आपका हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है, हुगली नदी के किनारे बसा है कोलकाता। किसने हाउसिंग सोसाइटी, होटलों और अस्पतालों के दरवाजे पर डीजल वितरण के लिए फ्यूल हमसफर ऐप लॉन्च किया है? आज के द हिंदू में भी न्यूज थी कि हरियाणा में भी इसके माध्यम से, भाई जो हरियाणा में है इसके माध्यम से क्या किया जा रहा है कि जो डीजल है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। ये शब्द लिखे हुए थे आज के द हिंदू के न्यूज़पेपर में। तो भाई सवाल यही है कि किन्होंने एक फ्यूल हमसफर एप्लीकेशन लॉन्च किया था जिसके माध्यम से जितनी भी हाउसिंग सोसाइटीज रहेंगे, होटल रहेंगे, हॉस्पिटल्स रहेंगे, वहां पर उनके दरवाजे पर जाकर, या यूं कह सकते हैं घर वहां पर जा जाकर उनको डीजल डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, डीजल उनको प्रोवाइड किया जाएगा। तो सवाल ये बनता है किन्होंने इसे लॉन्च किया था एप्लीकेशन को? संतोष कुमार गंगवार ने, संतोष कुमार गंगवार। अब जरा गौर फरमाना शांति से, Santosh Kumar Gangwar employment and employment minister हैं, labour and employment minister, labour and employment minister हैं। Harsimrat Kaur Badal food processing industry minister हैं। Ramvilas Paswan food processing and public distribution minister हैं, फूड प्रोसेसिंग, ठीक है भाई आपको याद रखना ही है। और इसके अलावा रविशंकर प्रसाद, धर्मेंद्र प्रधान बता देता हूं, ये petroleum and natural gas minister plus steel minister है, net petroleum and natural gas minister, steel minister. Ravishankar Prasad ये communication minister, electronics and information technology minister and law and justice minister है। कानून मंत्रालय इनके पास है, कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री इनके पास है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री इनके पास है।
संतोष कुमार गंगवार बरेली से सांसद हैं। हरसिमरत कौर बादल भटिंडा पंजाब से सांसद हैं। रामविलास पासवान ये राज्यसभा एमपी हैं बिहार से, बिहार से ये राज्यसभा सांसद हैं। रविशंकर प्रसाद ये भी बिहार से हैं, बड़े बिहार से लोकसभा सांसद हैं। ये पटना साहिब बिहार, पटना साहिब बिहार से सांसद हैं। धर्मेंद्र प्रधान ये मध्य प्रदेश से राज्यसभा सांसद हैं, मध्य प्रदेश से राज्यसभा सांसद हैं। क्लियर है दोस्त यहां तक सारी चीजें? यहां तक भाई नितिन, संतोष, सविता, हेमंत, गोपाल मेरे भाई सभी के क्लियर है। एक बार लाइक बटन पर प्रेस कर देना अगर यहां तक क्लियर है तो फटाफट से लाइक बटन पर प्रेस कर देना। रविशंकर प्रसाद देखो तीन मंत्रालय देख रहे हैं, communication ministry, law and justice ministry, electronics and information technology ministry. ठीक है <coughs> सर, ट्वेल्थ क्वेश्चन, ट्वेल्थ क्वेश्चन का आंसर कोलकाता है मेरे भाई, कोलकाता में इवेंट रहा था। जब तक पानी पी रहा तुम लोग लाइट ठोको। संदीप सिंह, ठीक है, आगे बढ़े दोस्त, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये अपना हो गया कंप्लीट, अब बढ़ते हैं आगे। आज की कुछ वन लाइनर देखते हैं, देन फिर बढ़ेंगे आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ। India has signed 880 crore contract with Israel for Negev 7.62 X51 mm light machine gun. Negev 7.62 X51 millimetre light machine guns के लिए भारत ने इजराइल के साथ एक 880 करोड़ रुपए का अनुबंध किया है। सवाल यही बनेगा कि किस देश के साथ 880 करोड़ रुपए का लाइट मशीन गन के लिए समझौता किया गया, तो इजराइल के साथ। इजराइल ने इस इजराइल से इंडिया ने अभी एक मिसाइल और लिया था, इसका नाम है स्पाइक, स्पाइक मिसाइल लिया था। और स्पाइक का जो परीक्षण किया गया था मध्य प्रदेश के महू से किया गया था, मध्य प्रदेश के महू से इसका परीक्षण भी किया जा चुका है। ठीक है, next, Indian railway to electrify all broad gauge route by December 2020। अब ये ब्रॉड गेज रूट क्या होता है? देखो ब्रॉड गेज अलग होता है, नैरो गेज अलग होता है। ये होता है कि दो जो ट्रैक होते हैं उनके बीच का डिस्टेंस, तो ये जो है, ये जो गेज होता है ये ब्रॉड गेज होता है। ठीक है, अब नैरो गेज भी होता है। जितने भी ब्रॉड गेज वाले रूट होंगे, ब्रॉड गेज वाले रूट होंगे, उन सभी को दिसंबर 2023 तक इलेक्ट्रीफाई किया जाएगा रेलवे के द्वारा। तो भारतीय रेल दिसंबर 2023 तक सभी ब्रॉड गेज मार्गों पर विद्युतीकरण कर देगी। भारतीय रेल दिसंबर 2023 तक सभी ब्रॉड गेज मार्गों का विद्युतीकरण कर देगी, इसको याद रखना। रेलवे मिनिस्टर का नाम है पीयूष गोयल, पीयूष गोयल। और रेलवे मिनिस्टर है ये, इसके अलावा वाणिज्य मंत्री भी हैं, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर भी, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर भी हैं। और ये राज्यसभा एमपी हैं महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र से राज्यसभा सांसद भी हैं। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट यार ट्राइफाइड, जो कि ट्राइबल पीपल के लिए काम करती है संस्था, उसका उन्होंने यहाँ पर टेक फॉर ट्राइबल एक प्रोग्राम लॉन्च किया है to bring technology to tribal entrepreneurs. TRIFED ने आदिवासी उद्यमियों के लिए, जो आदिवासी उद्यमी हैं उनके लिए प्रौद्योगिकी लाने के लिए या उन तक प्रौद्योगिकी पहुंचाने के लिए टेक फॉर ट्राइबल्स कार्यक्रम में शुरू किया। ये हो सकता है पूछ ले कि इस प्रोग्राम कौन सा लॉन्च किया गया, जितने भी कह सकते हैं ट्राइबल एंटरप्रेन्योर्स उन तक टेक्नोलॉजी को पहुंचाने के लिए, तो नाम याद रखना है tech for tribals, tech for tribals. Who is the tribal affair minister? What is the name of the tribal affair minister? Tribal affair minister का नाम क्या है? ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर कौन है? आंसर करें तो उस कमेंट बॉक्स में आंसर करें, ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर का नाम क्या है? What is the name of the tribal affair minister? Next, Kerala state government will launch digital literacy drive named I am, I am, I am also digital. Kerala राज्य सरकार मैं भी डिजिटल हूं नाम से एक डिजिटल साक्षरता अभियान शुरू करेगी। सवाल यही बनेगा कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जो कि आई एम ऑल्सो डिजिटल करके एक डिजिटल लिटरेसी ड्राइव शुरू करेगी, डिजिटल लिटरेसी ड्राइव शुरू करेगी। आंसर बनता है केरल। केरल के एक गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान। Arif Mohammad Khan is a governor of Kerala और इन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है I am also, I am also digital करके एक डिजिटल लिटरेसी ड्राइव लॉन्च किया है। बहुत बढ़िया। ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर का नाम है अर्जुन मुंडा, अर्जुन मुंडा, अर्जुन मुंडा। और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? खूंटी झारखंड, खूंटी झारखंड इनका निर्वाचन क्षेत्र बनता है, झारखंड निर्वाचन क्षेत्र बनेगा। UP government will provide 900 per month to farmers willing to keep stray cattle, मतलब स्ट्रे काउ। यूपी सरकार आवारा पशु मतलब कि आवारा गाय को रखने के इच्छुक किसानों को प्रतिमाह 900 रुपए प्रदान करेगी। तो यही सवाल बनेगा कौन सी स्टेट गवर्नमेंट इस तरीके का इनिशिएटिव ले रही है, तो ये बनती है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। अच्छा एक चीज और, आप लोगों ने एक नाम सुना होगा सेस, और नाम सुना होगा गौ कल्याण सेस, सुना है गौ कल्याण सेस, गौ कल्याण सेस। सेस होता क्या है sir? Cess is a kind of tax, kind of tax, ये टैक्स का एक प्रकार है, it is a kind of tax, ये टैक्स का एक प्रकार है। सेस का मतलब होता है जैसे बहुत सारे cess, secondary and higher education cess, secondary and higher education cess, Swachh Bharat cess, Krishi Kalyan cess और गौ कल्याण सेस। ये जो गौ कल्याण सेस है it is impose by Uttar Pradesh government, earlier it is impose by on general public by the Uttar Pradesh government है क्या? वहां पर कहा गया कि जितनी भी, जितनी भी दोस्त जो भी गाय रहेंगी, जो भी गाय रहेंगी उनके लिए यहां पर बोला गया कि उनके लिए बोला गया कि भाई इनके लिए घर बनाने के लिए, इनके लिए होम बनाने के लिए, मतलब होम ऐसी गाय जो कि आवारा गाय है, आवारा पशु, उनके लिए घर बना, काउ शेल्टर्स बनाने के लिए हम लोग काम करेंगे। अब काउ शेल्टर्स बनाने के लिए पैसा किससे लिया जाएगा? जनरल पब्लिक से। और उसके लिए यहां पर, उसके लिए यहां पर जो उत्तर प्रदेश सरकार ने उसने क्या टैक्स इंपोज किया? गौ कल्याण सेस। तो गौ कल्याण सेस किस स्टेट के द्वारा लगाया गया? ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लगाया गया।
SBC Swachh Bharat cess, KKC Krishi Kalyan cess, Gau Kalyan cess, SHEC secondary higher education cess. I hope so guys यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी, यहां तक सारी चीजें आप लोगों के क्लियर होना चाहिए, ठीक है। काउ क्रोकोडाइल जैसी लग रही है। अरे यार तुम लोग ड्राइंग पे ना जाओ, फीलिंग्स को समझो, भावनाओं को समझो मेरी, ठीक है, भावनाओं को समझो, हमारे भावनाओं को समझो तुम लोग यार। अभी तुम गाय के पीछे पड़ गए हो, गाय भाई सॉरी माते, माफ कर देना अगर भाई बुरा लग रहा हो तो, बट यार प्लीज काऊ को मत, मेरी ड्राइंग माशाअल्लाह यार, गिनीज बुक में नाम आ सकता है मेरा तो, बट फिर भी मैं इतना ज्यादा वो घमंड नहीं करता हूँ। और तुम लोग फालतू मुझे यार चने के झाड़ पे चढ़ा रहे हो। मैं माना यार मेरी, मेरी ड्राइंग बहुत माशाअल्लाह यार, बहुत माशाअल्लाह है, डोंट वरी, ठीक है। मैं नहीं, मैं नहीं मानना यार, मैं नहीं मानना, ठीक है, मैं नहीं मानना कि भाई मैं नहीं चने के झाड़ पर चढ़ रहा हूँ, तुम टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, ठीक है, तुम लाइक ठोको बस सेशन में। नेक्स्ट यार, अब जरा आना इंपॉर्टेंट यार, मैंने कहा था दो दिन हम लोग स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम को डिस्कस करेंगे, तो इसमें जरा देखना ध्यान से। गुजरात की कौन कौन सी दो तो मुझे याद है, एक मैं भूल गया, एक थी एमिशन ट्रेडिंग स्कीम और एक वहाली दीकरी। वहाली दीकरी और एमिशन ट्रेडिंग स्कीम तो याद है, ये भूल जाते हैं। मुख्यमंत्री युवा स्वावलंबन योजना, मुख्यमंत्री युवा स्वावलंबन योजना याद है, मुख्यमंत्री युवा स्वावलंबन योजना ये किसकी, गुजरात की है। ये आंध्र प्रदेश बहुत रोल आ रहा है यार, बहुत सारी है इसकी। अब देखो हम लोग को याद कितनी है इसकी, वाहन मित्र याद है, ठीक है, पेंशन कनुका याद है, और इसके अलावा दोस्त इन्होंने नेस्तनम योजना लॉन्च करी थी, नाडू नेडू प्रोग्राम लॉन्च किया था, और लॉ नेस्तनम योजना यूज लॉन्च की थी। तो लॉ नेस्तनम, नेस्तना नेस्तम, अम्मा बोधी एंड कांति वेलगु, वाहन मित्रा, नाडू नेडू, रायतू भरोसा, ऑलमोस्ट याद है सारी, मत्स्य करे भरोसा, आरोग्य श्री, पेंशन कनुका एंड जगन्ना वास्ती देवना, ये सारी आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट की स्कीम है। I hope so guys clear होगा, ठीक है। <clears throat> सर मैं मानता हूं आपका गिनीज बुक में नाम आना चाहिए, तो अभी फिर भी मैं घमंड नहीं कर रहा हूं। देखो यार, फिर भी मैं घमंड नहीं कर रहा हूं, तुम लोगों को सीखना चाहिए मेरे से कि मेरी इतनी शानदार ड्राइंग है ना, इवन तुम लोग बिलीव नहीं करोगे ना, मेरे पास इतने कॉल आते हैं कि सर आइए इसको ड्रॉ करिए, इसको ड्रॉ करिए, ये बना दीजिए वो। मैं नहीं जाता यार, भाई अपना सख्त है भाई, कहीं नहीं जाता, ठीक है भाई, अपना सिर्फ current affairs पढ़ाता है, ठीक है। आओ जरा मुद्दे की बात पर आते हैं, इंपॉर्टेंट। एग्रीकल्चर ट्रेडिंग पोर्टल ई नाम, एग्रीकल्चर ट्रेडिंग पोर्टल ई नाम has completed 4 years of implementation on April 14। कृषि ट्रेडिंग पोर्टल ई नाम ने 14 अप्रैल को अपना कार्यान्वयन के 4 साल पूरे कर लिए। इंपॉर्टेंट बात करना है यहां पर कि कृषि ट्रेडिंग पोर्टल का नाम है ई नाम, कृषि ट्रेडिंग पोर्टल का नाम क्या है, ई नाम, और इसने 14 अप्रैल को कितना वर्ष पूरा कर लिए, 4 वर्ष पूरे कर लिए। एक है government e market place e GeM. अब जैम क्या है दोस्त, जैसे आप लोगों ने देखा होगा अमेज़न, देखा अमेज़न, अमेज़न पर होता क्या है मेरे भाई कि बहुत सी, ये अमेज़न हो गया, ये अमेज़न हो गया। अब इस अमेज़न पे होता है कि बहुत सारे बहुत सारे वेंडर्स आते हैं, अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं। यही तो होता है भाई। अमेज़न पर मैं चला गया, मैंने भाई अपनी शू फैक्ट्री से उठाए शूज और यहां पर बेचना स्टार्ट कर दिया। मैं क्या कर रहा हूं, मैं वेंडर हूं, आप लोग भाई यहां पर खरीदने वाले हैं। अमेज़न क्या एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, ऐसे ही गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस का ये भी एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, बट ये गवर्नमेंट का है, ठीक है, गवर्नमेंट का। अब जैसे किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को कोई प्रोडक्ट चाहिए तो यहां पर बहुत सारे वेंडर्स अवेलेबल है। सरकार क्या है ना, पहले क्या होती, धांधली होती थी, तो जो चाहे जैसा खरीद लिया, बिल लगा दिया, सब कुछ है। अभी भी होता है बट उस लेवल पे नहीं, क्योंकि सरकार ने पोर्टल बना दिया गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। अब यही बेचता है जितने भी सरकारी विभाग होते हैं उनको। अमेज़न मजाक करा, अमेज़न, इट इज अमेज़न, ठीक है, वो मजाक चल रहा अमेज़न। हमारे तुम लोग सीरियसली लेगा सर अमेज़न नहीं होता, अमेज़न नहीं होता। अम्मा मुझे भी पता अमेज़न नहीं होता है, अमेज़न है, ठीक है, क्लियर है ना, जी ए एम। अब इसी तरीके से एक पोर्टल और है यहां पर, ई नाम पोर्टल। अब ई नाम पोर्टल क्या है? ई नाम पोर्टल का मतलब होता है यहां पर ये एक ट्रेडिंग पोर्टल है, एग्रीकल्चर ट्रेडिंग। तो जितने भी फार्मर्स होते हैं ना, वो अपने प्रोडक्ट को यहां पर बता देते भाई उनकी इतनी यूनिट प्रोड्यूस हुई, इतनी यूनिट, तो उनको अच्छे दाम इस पोर्टल के माध्यम से मिल जाते हैं। पूरा समझा देता हूं। ई नाम है एक नेशनल एग्रीकल्चरल, नाम की फुल फॉर्म मैं भूल रहा हूं, कोई बता पाएगा ई नाम की फुल फॉर्म क्या है? E NAM was launched by Prime Minister Narendra Modi on 21 mandis on 14 April 2016। 2016 में इसको 14 अप्रैल को 21 मंडी में लॉन्च किया गया था। More than 1.66 crore farmers and 1.28 lakh traders, traders मतलब व्यापारी, यहां पर रजिस्टर्ड कर चुके हैं इस ई नाम प्लेटफॉर्म पर। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा ई नाम को 14 अप्रैल 2016 को 21 मंडियों में लॉन्च किया गया था। ई नाम प्लेटफॉर्म पर 1.66 से अधिक और 1.28 लाख व्यापारी पंजीकृत हैं। नेशनल एग्रीकल्चरल मार्केट, बहुत बढ़िया, national agricultural market, national agricultural market, इसे याद रखना है। <clears throat> क्लियर है? अच्छा, तुम लोगों को लग रहा है मैंने कोई नया खोल दिया, अम्मा जोन से है। अब जरा ध्यान सुनना, बहुत इंटरेस्टिंग है। यहां पर एक नाम निकल कर आया था, who is agricultural minister. Agricultural minister कौन है भाई? कृषि मंत्री कौन है? Agriculture and farmer welfare minister, ये एक मिनिस्ट्री इनके पास है। दूसरा मिनिस्ट्री इनके पास है रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, और तीसरा पंचायती राज मिनिस्ट्री। भाई प्लीज यार गौर फरमाना, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें लिंक करने वाला हूं। Agriculture farmer welfare ministry, rural development ministry और पंचायती राज मिनिस्ट्री, ये तीनों मंत्रालय देख रहे हैं नरेंद्र सिंह तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर। और नरेंद्र सिंह तोमर का जो निर्वाचन क्षेत्र बनता है ये मतलब मुरैना मध्य प्रदेश, मुरैना मध्य प्रदेश से ये लोकसभा सांसद है। कहां से दोस्त? मुरैना मध्य प्रदेश से लोकसभा सांसद। अब मेरे काम की चीज क्या बनेगी? आप लोगों को याद होगा बजट 2020 और 21, 2020 और 21, जब कभी भी एग्रीकल्चर के लिए बात आई तो एग्रीकल्चर रिलेटेड चीजों को याद रखना है। 2020-21 में एग्रीकल्चर, इरिगेशन और रूरल डेवलपमेंट के लिए कितना अमाउंट अलोकेट हुआ है? एग्रीकल्चर, इरिगेशन, रूरल डेवलपमेंट के लिए 2.83 लाख करोड़ रुपीस अलोकेट किए गए बजट में। इसमें से एग्रीकल्चर इरिगेशन को एक तरफ कर दिया, रूरल डेवलपमेंट को एक तरफ कर दिया। एग्रीकल्चर इरिगेशन के लिए जो अमाउंट अलोकेट हुआ है इट इज 1.60 लाख करोड़।
ठीक है, याद रखना है। बचा कितना यहां पर वन पॉइंट, भाई देखो agriculture irrigation rural development overall 2.83 lakh crore है और इसमें से 1.60 सिर्फ एग्रीकल्चर और इरिगेशन के लिए, एग्रीकल्चर इरिगेशन के लिए, रूरल डेवलपमेंट के लिए 1.23 लाख करोड़, 1.23 लाख करोड़ है। एग्रीकल्चर क्रेडिट का टारगेट कितना है 2020-21 का, वह 15 लाख करोड़ का, 15 लाख करोड़ का। ठीक है, एज पर बजट बात करो, हवाई फायर कुछ नहीं चल रही मेरे भाई, सारा बजट के आधार पर हम लोग बात कर रहे हैं, इसको याद रखना। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात करेगा, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा। एक और हम लोगों ने बजट में पढ़ा था जो इंपॉर्टेंट बनेगा कि जो पीएम किसान योजना है, ठीक है, पीएम किसान के जो बेनिफिशियरीज हैं इनको किसान क्रेडिट कार्ड इस योजना के अंतर्गत लाया जाएगा। ठीक है, केसीसी के अंतर्गत कौन सी स्कीम के बेनिफिशियरीज आएंगे, तो पीएम किसान जो बेनिफिशियरीज हैं वो केसीसी योजना के अंतर्गत आएंगे एज पर बजट। नेक्स्ट यार, next IIT Bombay, IIT Bombay has developed digital stethoscope AyuSynk to check patient who are infected with COVID-19। IIT Bombay ने कोविड नाइनटीन से संक्रमित रोगियों की जांच के लिए एक डिजिटल स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप आयुसिंक विकसित किया। बचपन में हर कोई थोड़ी देर के लिए डॉक्टर तो बना होगा कि भाई ये किसी ना किसी का निकालकर हार्ट बीट चेक करने वाला, हुआ नहीं हुआ, ऐसा बहुत बार हुआ होगा। तो मेरे भाई याद रखना कि यहां पर इंपॉर्टेंट ये जो डिजिटल स्टेथोस-, डिजिटल स्टेथोस्कोप है, डिजिटल स्टेथोस्कोप है, ये बनाने वाला कौन सा आईआईटी, आईआईटी बॉम्बे है और इसका नाम क्या, आयुसिंक इसका नाम है, आयुसिंक इसका नाम है। क्लियर है। अच्छा एक चीज और बनेगा, जैसे अभी आप लोगों ने सुना होगा आईआईटी गांधीनगर, इन्होंने भी अभी एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है कि जितने भी भाई कह सकते हैं कि स्टूडेंट हैं वो इस दौरान मैक्सिमम कहीं ना कहीं यूटिलाइजेशन करें टाइम का, और इस टाइम में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ डिस्कवर करने का काम करें। इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है, जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? IIT Bombay, okay. Nadeem, Pravit, Sem, Rahul, Khushi, Aditya, Isha Rana, okay, Madhuri, Khushboo, okay मेरे भाई बहुत बढ़िया। इसका नाम क्या है? ओहो, प्रोजेक्ट इसहाक, ठीक है, प्रोजेक्ट इसहाक याद रखना, प्रोजेक्ट इसहाक इसका नाम है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यार, Yes Bank has announced the extension of its strategic bank insurance partnership with Max Life Insurance. Yes Bank ने मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के साथ अपनी रणनीतिक बैंक इंश्योरेंस साझेदारी के विस्तार की घोषणा की। थोड़ी देर के लिए इन शब्दों को, भारी भरकम शब्दों को भूल जाइए, नहीं तो आप लोग त्राहिमाम त्राहिमाम करने लगेंगे। अब जरा इसे सिंपल शब्दों में समझते हैं। बैंक का इंश्योरेंस का मतलब क्या होता है? जब कभी कोई बैंक, जब कभी कोई बैंक अपनी ब्रांच से, जब कभी कोई बैंक अपनी ब्रांच से किसी बैंक के, जब कोई बैंक किसी ब्रांच से किसी इंश्योरेंस कंपनी के, माफ करिएगा, किसी इंश्योरेंस कंपनी के, किसके इंश्योरेंस कंपनी के, दोबारा बताऊंगा सुनिएगा, इंश्योरेंस कंपनी के प्रोडक्ट को, सेल करता है, सेल करता है, it is called the bank insurance facility, bank insurance सुविधा। जब कभी कोई बैंक अपनी ब्रांचेस से, जब कभी कोई बैंक अपनी ब्रांचेस से इंश्योरेंस कंपनी के प्रोडक्ट को सेल करता है, that particular facility is called the bank insurance facility. अब इसके लिए जो समझौता होता है वो किस किस के बीच में होगा? एक बैंक के बीच में और एक इंश्योरेंस कंपनी के बीच में। जब बैंक इसके लिए इंश्योरेंस कंपनी के साथ समझौता करती है, इंश्योरेंस कंपनी बैंक के, बैंक के साथ इसके लिए समझौता करती है, it is called the bank का इंश्योरेंस एग्रीमेंट। इसे हम लोग बैंक का इंश्योरेंस एग्रीमेंट कहते हैं। बैंक का इंश्योरेंस एग्रीमेंट का सिंपल शब्दों में मतलब है कि बैंक के द्वारा ब्रांचेस, बैंक को अपनी ब्रांचेस के द्वारा इंश्योरेंस कंपनी के प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करना कहलाता है। क्लियर है? Prashant Kumar MD and CEO चुने गए यस बैंक के, बहुत बढ़िया। अभी भाई मॉरिटोरियम पीरियड से गुजर रहा है और इसका जो अभी एमडी एंड सीईओ बने हैं इनका नाम क्या है? प्रशांत कुमार, प्रशांत कुमार, प्रशांत कुमार, ये नाम याद रखना। I hope so guys clear होगा। लाइक मत ठोकना मेरे भाई, लाइक मत करना। जैसे लाइक कर दोगे ट्रेंडिंग में आ जाएगा, तुम लोग खुश हो जाओगे और तुम्हें खुद की खुशी बर्दाश्त नहीं होगी, है ना? ऐसे ही तो होगा। लाइक करो चुपचाप से। AIIMS Rishikesh in partnership with BEL Bharat Electronics Limited has set up India's first remote health monitoring system. AIIMS Rishikesh ने बीईएल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ मिलकर भारत की पहली दूरस्थ स्वास्थ्य निगरानी प्रणाली स्थापित की। अब ऐसे क्षेत्र जहां पर स्वास्थ्य सुविधा नहीं है वहां तक भी भाई स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए अभी कोविड नाइनटीन जैसे काम करने के लिए इंडिया का first remote health monitoring system कहां पर लॉन्च किया गया है? एम्स ऋषिकेश ने ये बीईएल के साथ मिलकर एक तरीके से बोला ऋषिकेश में लॉन्च किया है। तो भाई एम्स ऋषिकेश ने बीईएल भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ मिलकर इंडिया का first remote health monitoring system launch किया है। अब जरा देखना, आप लोगों को पता है लक्ष्मण झूला, लक्ष्मण झूला कहां पर है? सर लक्ष्मण झूला ऋषिकेश में है। अब इसको बंद कर दिया गया है, इसको कंप्लीटली बंद कर दिया गया है। अब इसकी जगह पर आ रहा है एक glass suspension bridge, glass suspension bridge. सवाल यह है कि ग्लास सस्पेंशन ब्रिज क्या अपने तरीके का पहला ब्रिज है भारत में? तो मेरे दोस्त बिल्कुल, ग्लास सस्पेंशन ब्रिज अपने तरीके का पहला ब्रिज है भारत में। और ये कहां पर ओपन होने जा रहा है, कहां पर कंस्ट्रक्ट होगा? ये ऋषिकेश में होगा। ऋषिकेश कहां पर है सर? ये यूके में है। यूके मतलब यूनाइटेड किंगडम नहीं सर, उत्तराखंड में। और उत्तराखंड के गवर्नर का नाम है बेबी रानी मौर्य, बेबी रानी मौर्य। और मुख्यमंत्री का नाम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, त्रिवेंद्र सिंह रावत उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं, गवर्नर बेबी रानी मौर्य है। और इस यहाँ के ऋषिकेश में, उत्तराखंड के ऋषिकेश में एक ग्लास सस्पेंशन ब्रिज बनाया जाएगा। ठीक है दोस्त, ग्लास सस्पेंशन ब्रिज बिल्कुल ट्रांसपेरेंट रहेगा, आराम से देखा करना बैठ के वहां पर। सर स्कीम की पीडीएफ प्रोवाइड कर दो, ठीक है कर दूंगा दोस्त, कर दूंगा। आज 12 बजे के सेशन में जरूर जुड़ना, डिफेंस एक्सरसाइज होनी आज 12 बजे के सेशन में, मजा आ जाएगा मेरे भाई। नेक्स्ट यार, world economy to contract by 3%, IMF का कहना है। जो अंतरराष्ट्रीय मुद्रा, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा, ओके, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, इसका कहना है कोविड नाइनटीन पेंडेमिक की वजह से, इस महामारी की वजह से जो ग्लोबल जीडीपी है, जो ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ है, जो वर्ल्ड इकोनॉमिक ग्रोथ है, उसमें 3% का संकुचन होगा। इकोनॉमिक्स में दो वर्ड यूज करते हैं, एक एक्सपेंशन इज कॉन्ट्रैक्शन।
एक्सपेंशन मतलब होता है विस्तार होना और कॉन्ट्रैक्शन मतलब होता है संकुचन होना, किसी चीज का संकुचन। तो जो जीडीपी है वो संकुचित हो जाएगी, कम हो जाएगी, कितने से? तीस, तीन प्रतिशत से, ठीक है। और ये किसका कहना है? आईएमएफ का कहना है। इसी के पैरेलल इन्होंने कहा कि इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट का भी बढ़ने का अनुमान है, और वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में, इस फाइनेंशियल ईयर में तो भाई इंडिया को बहुत घाटा होने जा रहा है। क्या जरा देखना, आईएमएफ के विश्व आर्थिक आउटलुक के अनुसार भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर वित्तीय वर्ष 2020-21 में 1.9% बढ़ने का अनुमान है। आज हिंदी इंग्लिश का रह गया, द डबल पेस्ट हो गया मतलब ये। आईएमएफ के विश्व आर्थिक आउटलुक के अनुसार, आईएमएफ के विश्व आर्थिक आउटलुक के अनुसार भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर वित्तीय वर्ष 2020-21 में 1.9% बढ़ने का अनुमान है, ठीक है। और लेकिन इन्होंने एक अच्छी बात जो बोली ना, जो मुझे बहुत पॉजिटिव लगी, मेरा दिल गदगद हो गया ये सुनकर। मैंने कहा आई होप सो यार ऐसा हो जाए, बट देखते हैं, ये कहना आसान है, उसके लिए गवर्नमेंट को ग्राउंड पर काम करना पड़ेगा। यहां बोला गया कि इंडिया की जो ग्रोथ रेट है ये 2020-21 में तो रहेगी 1.9%, 1.9%, बट ये 2021-22 में बढ़कर बहुत तेजी से रीबाउंड करेगी और ये 7.4% पर आ जाएगी। अम्मा यार बड़ा शानदार बोला इन्होंने। जो ग्रोथ रेट है 2020-21 में 1.9% रहेगी और 21-22 में बढ़कर 7.4% पे आ जाएगी। आईएमएफ का कहना है 21-22 में, ठीक है दोस्त, ये इंपॉर्टेंट बनेगा। अब मेरा सवाल आपसे, बाकी ग्रोथ रेटों का प्रोजेक्शन कितना है? जैसे वर्ल्ड बैंक, पूरी लिस्ट देख लेते हैं, 2020-21, आईएमएफ, एडीबी, क्रिसिल, नहीं यूएन स्केप, यूएन स्केप, ADB, CRISIL, Moody's investor service और इकरा। इकरा का कहना है 2%, मूडीज इन्वेस्टर सर्विस का 2.5%, क्रिसिल का 3.5%, एडीबी का 4.0%, यूएन स्केप का 4.8%, वर्ल्ड बैंक का, आईएमएफ का, आईएमएफ का कहना 1.9%। मुझे कोई बता सकता है वर्ल्ड बैंक ने कितना प्रोजेक्शन किया था? वर्ल्ड बैंक ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट का प्रोजेक्शन कितना किया था? आराम से पढ़ रहे हैं यार, सोच लीजिए यार आप लोग जरा, पूरी लिस्ट है ये अभी अपडेटेड वाली, कोविड नाइनटीन की वजह से यही हुआ है। इकरा ने कहा है 2%, मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने 2.5%, क्रिसिल ने 3.5%, एडीबी 4%, यूएन स्केप 4.8%, आईएमएफ 1.9%, वर्ल्ड बैंक ने कितना किया है? तुक्के तुक्के नहीं लगाने यार, 1.2 टू 2.8। फेस्टिवल की लिस्ट प्रोवाइड कर दो, सब हो जाएगा, ठीक है। तुम लोग ना इसको कमेंट बॉक्स में लिखते रहा करो। वर्ल्ड बैंक का कितना है?
सर स्टेट का एयरपोर्ट भी दे दो, बिल्कुल सब मिलेगा मेरे भाई, सब मिलेगा। तुम लोग लाइक ठोकते रहो, कृपा आने लगे। कृपा रुकी हुई है मेरे भाई, कृपा रुकी हुई है, कृपा आने लगी, लाइक ठोकते रहो मेरे भाई फटाफट फटाफट, और शेयर कर दोगे तो दुगनी तेजी से कृपा आने लगेगी, ठीक है। जैसे ही लॉकडाउन खुले तो 3 तारीख के बाद कम से कम 5 लोगों को शेयर करिएगा, कृपा रुकी हुई है। मैं सोच पा रहा हूं दोस्त मेरे भाई, कृपा रुकी हुई है, कृपा कहां रुक रही है? तुम लोग 5 लोगों को शेयर नहीं करो, शेयर करो, कृपा आने लगेगी, ठीक है, याद रखना। वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्शन कितना है? 1.5 से 2.8 है। आराम से ढूंढ लेगा, ढूंढ लेना, मुझे आंसर कर देना, ठीक है। यहां पर आ रहा आंसर 1.5 से, मेरे को पता नहीं है ये वाला 1.5 से 2.8 है। आराम, इन्होंने एक स्लैब तो बताई थी कितने से इतने तक रहेगा, बट आप लोग देख लेना। नेक्स्ट यार, Kerala annual harvest festival, Kerala का जो एनुअल हार्वेस्ट फेस्टिवल है इसका नाम है Vishu, was celebrated at Sabarimala temple. और भी स्टेट में है बट अपने लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये साबरीमाला टेंपल में मनाया गया, सेलिब्रेट किया गया। अब वो ये हो सकता है ये पूछ ले कि साबरीमाला टेंपल कहां पर है, एक नंबर में पूछा जाता है। तो केरल का जो वार्षिक फसल उत्सव है विशु, ये साबरीमाला मंदिर में मनाया गया। भैया इंपॉर्टेंट बात करना, केरल का जो एनुअल हार्वेस्ट फेस्टिवल है विशु, ये कहां पर मनाया गया? साबरीमाला टेंपल में मनाया गया है। केरल का वार्षिक फसल उत्सव विशु साबरीमाला मंदिर में मनाया गया था। आई होप सो गाइस यहां तक क्लियर होगा। नेक्स्ट यार, British comedian Tim Brooke Taylor has passed away due to corona virus, नहीं corona virus. British comedian Tim Brooke Taylor का कोरोना वायरस, कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया है। मेरे काम की चीज बनेगी, Tim Brooke Taylor has passed away recently, he was what? तो वह क्या थे? तो वह एक कॉमेडियन थे, एक हास्य कलाकार थे। इसके अलावा एक कॉमेडियन टिम ब्रूक टेलर का निधन हुआ, ये किस देश से थे? तो ये ब्रिटिश थे, ये ब्रिटेन से थे, ये यूके से थे, याद रखना है। UK is a first country to declare climate emergency. Climate emergency declare करने वाला यूके फर्स्ट कंट्री है, ये आप लोगों को याद रखना है दोस्त। इसके अलावा 2022 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स रहेंगे, कॉमनवेल्थ गेम्स रहेंगे ये यूके के बर्मिंघम में होंगे, यूके के बर्मिंघम में। तो यूके ने होस्ट कर रहा है। यूके के साथ इंडिया की 3 एक्सरसाइज होती हैं, एक होती है अजय वॉरियर, अजय वॉरियर, इंद्रधनुष, इंद्रधनुष, ठीक है, कॉनकन, कॉनकन, अजय वॉरियर, कॉनकन, इंद्रधनुष। आज हम लोग 12 बजे यही एक्सरसाइज डिस्कस करने जा रहे हैं कि कौन सी एक्सरसाइज किस देश के साथ होती है और इसमें वेन्यू क्या रहा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वेन्यू क्या रहा था, ये अक्सर हम लोग भूल जाते हैं, तो इन पर फोकस करेंगे। अजय वॉरियर, इंद्रधनुष, कॉनकन, ये भारत की यूके के साथ एक्सरसाइज रही है और ये आज हम लोग 12 बजे डिस्कस करने जा रहे हैं। तो भाई आज 12 बजे के सेशन में जुड़िएगा जरूर, ठीक है। हाँ यार, एक चीज बहुत अच्छी बताई आप लोगों ने, कॉमनवेल्थ का फिफ्टी फोर्थ जो मेंबर है ये मालदीव से, मालदीव से। और मालदीव के साथ भारत की एक एक्सरसाइज होती है, इसका नाम है ई कोविरन है, ई कोविरन है, मैं तो यार बाल की खाल निकाल दूं यार, और भी पोस्टमार्टम कर लूं, बट वक्त कम रहता है इसलिए नहीं कर पाता हूं। नेक्स्ट देखना, Statutory liquidity ratio has been reduced to 18%। वैधानिक तरलता अनुपात को घटाकर 18% कर दिया गया है। इसका एक लॉजिक है, एक फंडा है, वो मैं पहले आपको समझा देता हूं कि कौन-कौन सी रेट कितनी चल रही है। अभी एसएससी में क्वेश्चन आया था, रिवर्स रेपो रेट पूछी गई थी, तो हल्के में मत लेना यहां तक, इसलिए एसएससी में इतना लेवल है कि रेट पूछ लेता है, तो इनमें फोकस करके चलना, जरा देखना। अभी तक हम लोग बात करते हैं तो सीआरआर कितना है, कैश रिजर्व रेशियो कितना है, या नगद आरक्षित अनुपात कितना चल रहा है, इट इज 4% नहीं sir, now it is 3%। Cash reserve ratio को घटाकर कर दिया कि 3%। स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो कितना हो गया है सर, इट इज नाउ 18%। अब ये सर वर्तमान में 18% है। रेपो रेट कितना है, रेपो रेट वर्तमान में है 4.4%, 4.4%। रिवर्स रेपो रेट वर्तमान में कितना है, रिवर्स रेपो रेट ये अभी वर्तमान में 4.0%, कितना तो 4.0% है। बैंक रेट और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी एमएसएफ ये 4.65% है। अब जरा देखना है, कुछ चीजें और इंपॉर्टेंट है। सीआरआर कितना है 3%, एसएलआर कितना है 18%, रेपो रेट कितना है 4.4%, रिवर्स रेपो रेट कितना है 4.0%, बैंक रेट कितना है एमएसएफ, बैंक रेट एमएसएफ हमेशा इक्वल रहते हैं 4.65% है। ये अपडेटेड है, इसको लिख लेना भाई, नोटबुक के फ्रंट पेज पे लिख लीजिए, जितनी बार पढ़ोगे उतनी बार याद रहेगा। एसएलआर पहले हुआ करता था 19.50% 1 जनवरी 2019 को, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने मतलब आरबीआई ने डिसाइड किया था कि इसे रिड्यूस करके 18% पर लेकर आना है। एक साथ तो 1.5% रिड्यूस नहीं कर सकते, तो इन्होंने कहा कि एक काम करिए, तीन तीन महीने का, तीन तीन महीने के क्वार्टर बनाइए और इसे हम लोग देखिए कितने महीने में रिड्यूस कर सकते हैं। तो भाई डेढ़ परसेंट को अगर आपको रिड्यूस करना है तो इन्होंने कहा हर क्वार्टर में पॉइंट टू फाइव कम करेंगे, तो पॉइंट टू फाइव करेंगे तो इसके लिए हमें छह क्वार्टर की जरूरत पड़ेगी, तो डेढ़ साल यहां पर लग जाएगा। तो भाई अब अप्रैल में जाकर डेढ़ साल कंप्लीट हुआ तो point two five, point two five कम करते करते कितने पे आ गए 18%। इतना लॉजिक मत समझने की जरूरत नहीं है, बस समझ में आ जाए तो ठीक है, बट आप अभी याद रखिए एसएलआर स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो कितना चल रहा है, 18% चल रहा है। ये जितने भी टॉपिक है ना, ये जितने भी टॉपिक है ये मैं वॉरियर बैच में बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूं। वॉरियर बैच को परचेज कर लो, इसमें बहुत डिटेल में है, बहुत नॉमिनल प्राइस रखा आप लोगों के लिए, 500 से नीचे का प्रोडक्ट है, शायद इतना कभी होगा भी नहीं। 35% पे आप जाओगे तो 30% मिलेगा, तो 560 का पड़ेगा। जाइए परचेज करिए, इनरोल करा लीजिए, बट कोड यूज करना वाई वन सिक्स एट। इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इस बैच को परचेज करने के बाद आपके लिए बैंकिंग की दिक्कत खत्म हो जाएगी, कि बैंकिंग, फाइनेंशियल अवेयरनेस, इकोनॉमी की दिक्कत खत्म हो जाएगी। इंग्लिश में भी कंटेंट और इसका हिंदी में भी है। एक और चीज बता देता हूं, ये जो रेट डिसाइड करती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी करती है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में कुल मिलाकर 6 मेंबर होते हैं, 3 मेंबर होते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के और 3 मेंबर होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। अभी हम लोग स्टैटिक भी डिस्कस करेंगे। जो आरबीआई के 3 मेंबर है उसमें शक्तिकांत दास हैं, माइकल डी पत्रा है, माइकल डी पत्रा है और एक नाम और है जनक राज।
जनक राज, जनक राज जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, इनका टेनर, ये एग्जाम का सवाल बन सकता है, इनका टेनर कितना होता है? इनका जो टेनर होता है ये फोर इयर्स का होता है, फोर इयर्स का। और इनमें जो है, इनमें नाम एक है पामी दुआ, पामी दुआ, चेतन घाटे, चेतन घाटे और रविंद्र एच ढोलकिया। ठीक है, आई होप सो गाइस इतना सारी चीजें क्लियर होंगी भाई। इतना क्लियर है, लाइक ठोकते चलो फटाफट से। पहले दो चीजें और बहुत इंटरेस्टिंग बताऊंगा, एक एक नंबर में बहुत काम आएगी, बट फटाफट से लाइक ठोक दो, फटाफट से मेरे भाई यहां पर लाइक ठोक दो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूं आप लोग, जो आपके एग्जाम का पार्ट बनता है। आप लोगों को पता है printing press, printing press RBI की कितनी है? आरबीआई की प्रिंटिंग प्रेस कितनी है? मैं चल जाओ यार, एक तो ये और रुला रहा है प्रिंटिंग प्रेस, मैं चल जाओ यार, इससे क्या हो गया, ये अलग नाराज चल रहा है। प्रिंटिंग प्रेस, आरबीआई की प्रिंटिंग प्रेस कितनी है? बस यार छोटा सवाल है, इसका आंसर दे दीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। आरबीआई की प्रिंटिंग प्रेस कितनी है? आरबीआई की प्रिंटिंग प्रेस कितनी है? आरबीआई की प्रिंटिंग प्रेस कितनी है? ओके, बहुत बढ़िया, चार दो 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 चार चार चार, क्या बात है। देखो यहां पर फंसते हो आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, समझना। एग्जाम का क्वेश्चन था, जब कभी प्रिंटिंग प्रेस की बात आती है तो चार प्रिंटिंग प्रेस हैं, एक मैसूर, सालबोनी, देवास और नासिक। मैसूर, सालबोनी, देवास, नासिक। मैसूर और सालबोनी ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की हैं। आरबीआई की सिर्फ दो हैं, मैसूर और सालबोनी। देवास और नासिक ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की हैं। जो मैसूर और सालबोनी आरबीआई की प्रिंटिंग प्रेस है, ये आती है भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड के अंतर्गत। और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की प्रिंटिंग प्रेस है ये आती है S P M C I L के अंतर्गत, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। फिर दोबारा सुन लीजिएगा, एग्जाम का क्वेश्चन बना था, मैक्सिमम बच्चे 90% से ज्यादा बच्चे गलत करके आए थे कि प्रिंटिंग प्रेस की बात करें तो कुल कितनी प्रिंटिंग प्रेस है, आंसर बनता है कुल चार प्रिंटिंग प्रेस है, मैसूर, सालबोनी, देवास, नासिक। मैसूर सालबोनी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की है, ठीक है, तो दो हो गई आरबीआई की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की दो है, तो भाई कौन सी है ये, देवास और नासिक है। मैसूर सालबोनी ये B R B N M P L के अंतर्गत काम करती हैं, ये सब्सिडरी है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की सहायक कंपनी है। और ये S P M C I L government of India की है, security printing and minting corporation of India limited. I hope so guys यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी, ठीक है। ये प्रिंटिंग प्रेस रही। अब आते हैं टकसाल पे। एसएससी में क्वेश्चन आता है, a place where coins are minted, एक ऐसा स्थान जहां पर सिक्कों की ढलाई होती है उसे क्या बोलते हैं, टकसाल बोलते हैं, उसे मिंट बोलते हैं। और ये कौन कौन से हैं, ये मुंबई है, कोलकाता है, हैदराबाद है और नोएडा है। तो याद रखना M K H N, M K H N, Mumbai, Kolkata, Hyderabad, Noida, Mumbai, Kolkata, Hyderabad, Noida, ये मिंट यूं कहें टकसाल है। क्लियर है। अब बढ़ते हैं आगे। आज अपना स्टेट है भाई, आज आपके लिए मैंने स्टैटिक फैक्ट थोड़े अलग ऐड किए हैं, जरा स्टैटिक फैक्ट भाई गौर फरमाइएगा, स्टैटिक फैक्ट बहुत एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे, ठीक है।
अरे यार ये ओपन हो जा रे बाबा, अपने को हटा दे रहा हूँ यार एक मिनट। जरा देखना दोस्त, वे-, वेस्ट बंगाल की, मैं चल जाओ यार, ये कहाँ भाग गया। ठीक है भाई, 26 जनवरी 1950 को वेस्ट बंगाल की स्थापना हुई थी। कैपिटल कोलकाता है, लार्जेस्ट सिटी कोलकाता है। ममता बनर्जी मुख्यमंत्री हैं, लेजिस्लेचर यूनिकैमरल है। स्टैटिक में देखना आज संस्था भी बदल गई है और और भी चीजें हैं। लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट मतलब विधानसभा की सीट यहाँ पर दो सौ पचानवे। जगदीप धनखड़ गवर्नर है, बंगाली एंड इंग्लिश ऑफिशियल लैंग्वेज है। कुल मिलाकर 23 डिस्ट्रिक्ट हैं। लोकसभा की सीट 42 है, राज्यसभा की सीट 16 है। उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम, असम के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। बांग्लादेश, नेपाल, भूटान के साथ बॉर्डर शेयर करता है भूटान, ब-, वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल देखो किन किन देशों के साथ कर रहा है। ये नेपाल है, भूटान है और बांग्लादेश। नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, इनके साथ बॉर्डर शेयर करता है। स्टेट में सिक्किम आ गया, बिहार आ गया और असम आ गया। ये वाला पार्ट असम के साथ है, तीन हो गए। चौथा उड़ीसा हो गया और पांचवा झारखंड हो गया। नंबर ऑफ स्टेट कुल मिलाकर पांच है जिनके साथ ये बॉर्डर शेयर करता है। इसको भी आप लोग याद रखेंगे, ठीक है, इसको भी याद रखना। गोरुमारा, बक्सा, न्यूरा वैली, सिंगबा, सिंगलीला, जल्दापारा, सुंदरवन और मयूर झरना। गोरुमारा, बक्सा, न्यूरा वैली, सिंगलीला, सिंगलीला, जल्दापारा, सुंदरवन और मयूर झरना ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी रही, नेशनल पार्क रहे। और बल्लभ, बल्लभपुर, महानंदा, चपरामारी, बेतुदहारी, सेंचल, रमना बगान, सेजना खाली ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज रही हैं। काती, गंभीरा, धाली, जतरा, बाउल, मरसिया, महल और कीर्तन ये फोक डांस है जो कि वेस्ट बंगाल में सारे के सारे सेलिब्रेट किए जाते हैं। आज देखना, आज है अपनी संस्था OECD, Organisation for Economic Cooperation and Development, Organisation for Economic Cooperation and Development 1961 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर फ्रांस के पेरिस में है। सेक्रेटरी जनरल का नाम है एंजल गुरिया और ये फिफ्थ नंबर की हैं और ये मेक्सिको से हैं। कुल मिलाकर 36 देश इसके सदस्य हैं। गौर फरमाइएगा, ओईसीडी का हेडक्वार्टर फ्रांस के पेरिस में है। इसके अलावा यूनेस्को का हेडक्वार्टर भी फ्रांस के पेरिस में है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का हेडक्वार्टर भी फ्रांस के पेरिस में ही है। ठीक है, 1961 में ये बना था ओईसीडी। एंजल गुरियर इसके सेक्रेटरी जनरल मैक्सिको से हैं ये, और ये पांचवें नंबर के हैं। कुल मिलाकर 36 देश इसके सदस्य हैं। चार ओपन होते हैं, चारों ओपन आप लोग लिख लीजिएगा, Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। इसमें विंबलडन ओपन कैंसिल कर दिया गया, फ्रेंच ओपन पोस्टपोन कर दिया गया है। इस वर्ष में सिर्फ एक ओपन हुआ था, ऑस्ट्रेलियन ओपन। इसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पूछा जाता है, ए एफ डब्ल्यू यू याद रखना है। ये किस कोर्ट पे खेलते हैं, तो ऑस्ट्रेलियन और यूएस, ये हार्ड कोर्ट पे होता है, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पे, ग्रास कोर्ट पे आपका विंबलडन ओपन होता है। स्टैटिक में ये सारी चीजें आती हैं। नेक्स्ट यार, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में आते हैं आंध्र प्रदेश की, तो कौन कौन सी हैं? कौंदिया, कोरिंगा, कृष्णा, कोल्लेरू, नेलापट्टू, कंबल कोंडा। भैया ध्यान सुनिएगा, कौंदिया, कोरिंगा, कृष्णा, कोलेरू, नेलापट्टू, कंबल कोंडा। कौंदिया, कोरिंगा, कृष्णा, कोलेरू, नेलापट्टू, कंबल कोंडा, ये सारी कहां पर है? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आंध्र प्रदेश में। असम की है पोबितोरा, बूरा चपोरी, चक्रशिला, लाउखोबा और गरम पानी।
गरम पानी मेरे भाई, ठीक है, गरम पानी आ जाएगा जल्दी लाइन में। पौबीतोरा, बूरा, चपोरी, चक्रशिला, लाखोपा, गरम पानी असम में रही। अरुणाचल प्रदेश की दिबंग, कमलंग, काने, पखुई, मेहाओ है। बिहार में भीमबंद, कैमूर, विक्रमशिला, Kanwar lake bird sanctuary Bihar रहा। छत्तीसगढ़ में पमेदा, बैरमगढ़, बरना, बपारा, गोमर्दा, ये आपके छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। आई होप सो गाइस यहां तक सारी चीजें क्लियर होंगी। नेक्स्ट यार देखते चलिए यार, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, ठीक है, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा ये। सारी चीजें ऐड कर रहा हूं धीरे धीरे। गोवा में भाई भगवान महावीर हरीना वनस्थली, गुजरात में national park Gir forest, black buck marine Vansda, ठीक है। हरियाणा में ये नेशनल पार्क है सुल्तानपुर और कालेश्वर। हिमाचल प्रदेश में great Himalayan, Pin valley, Indar Killa, Khirganga, Simbalbara. तो national park, wild life sanctuary सारी एडिड है, अपने नोट्स बनाते जरूर चलिएगा, अपने नोट्स बनाते चलना। अब जरा देखना, यहां पर हम लोग दो दो करके पढ़ेंगे। 2022 के जो एशियन गेम्स हैं वो कहां पर हो रहे हैं? हांगझोउ चाइना में। 2026 के एशियन गेम्स हैं नगोया जापान में। सिर्फ इतना पढ़ना अभी आज के लिए, सिर्फ इतना। 2022 के एशियन गेम्स चाइना के हांगझोउ में, 2026 के एशियन गेम्स नगोया जापान में। भाई आज 12 बजे जुड़िएगा मेरे साथ, मिलिट्री एक्सरसाइज है, 12 बजे जुड़ना आप लोगों को, आज मिलिट्री एक्सरसाइज है, ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे इसमें, ठीक है, ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे आज 12 बजे के सेशन में, गलती से मिस मत कर देना, याद नहीं होती ये आप भूल जाओगे इस सेशन में आने के बाद। इसके अलावा भाई मैं फिर कहूंगा बैंकिंग का बैच हम मुझसे आप लोग हमेशा कहते हैं कि स्पेशली बैंकिंग का बैच बनाइए, तो बहुत बेसिक से और एक ऑर्डर में पढ़ेंगे, L one, L two, L three, L four, lecture one, lecture five, कुल मिलाकर 26 लेक्चर, एक दो घंटे का होगा, 52 लेक्चर, बैंकिंग टर्मिनोलॉजी से लेके बेसिक से लेके हाई मॉडरेट लेवल सब कुछ डिस्कस किया जाएगा। इस बैच को लेने के बाद आप कभी नहीं कह सकते कि हमें बैंकिंग में कभी दिक्कत होगी, खासकर साइंस साइड और आर्ट्स साइड के बच्चों को तो कभी दिक्कत आनी नहीं है। कॉमर्स वाले थोड़ा समझ लेते हैं, बट फिर भी उनसे कहूंगा बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा, एग्जाम ओरिएंटेड। विजिट करना adda247.com पे, ऑनलाइन लाइव क्लासेस में जाइएगा। जब ऑनलाइन लाइव क्लासेस में जाएंगे तो आपको ये वॉरियर के नाम से मेरा बैच मिल जाएगा, वॉरियर बैंकिंग अवेयरनेस बैच है, 27 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, बट इसके लिए कोड यूज करना Y168 purchase करने के लिए, तो आपको 35% का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप ऑन ऐप परचेस करते हैं। अगर वेबसाइट से जाएंगे तो आपको सिर्फ ये 30% का डिस्काउंट मिलेगा, बट कोड यूज करना पड़ेगा Y168, ठीक है मेरे भाई। तो ये रहा आज का सेशन, आई होप सो सारी चीजें क्लियर रही होंगी। पसंद आए तो प्लीज यार लाइक जरूर करिएगा, मैक्सिमम शेयर करना, जितना मैक्सिमम, कृपा रुकी हुई है, ठीक है, कृपा आने लगेगी, मैक्सिमम शेयर करना। Good bye, take care, all the best मेरे भाई, बाय बाय, हस्ता ला विस्ता।